नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका इट्स नेहा एडुकेटर चैनल में। तो ये आपके कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो सीरीज चल रही है, जिसमें आप देख पा रहे हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की जितनी भी परीक्षाएँ हैं उनमें अगर कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं तो आपको इस सीरीज में देखने को मिलेंगे। इससे पहले का जो वीडियो आ चुका है जिसमें आपने काफ़ी अच्छे प्रश्न जो किए थे उसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। आज का जो पेपर है वो आपका पटवार 2015 का ये पेपर है, प्री वाला। तो इसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आपको 25 क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। सबसे पहला प्रश्न आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो आपको शॉर्टकट की बतानी है कि हम जो प्रेजेंटेशन में न्यू स्लाइड ऐड करनी होती है तो कौन सी जो है शॉर्टकट की यूज़ करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार कोई ना कोई एग्जाम में आता रहता है क्योंकि कंफ्यूज होते हैं हम एन से। एन से मतलब होता है कि अगर कोई न्यू स्लाइड ऐड करे तो एन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा अलग है, इसमें हम यूज़ करते हैं कंट्रोल प्लस एम। तो इस क्वेश्चन को आप ज़रूर ध्यान रखें। तो वर्तमान प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड जो है इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस एम की जो है शॉर्टकट की यूज़ की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए एल यू का पूरा नाम बताना है। तो इसका जो पूरा नाम होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर है। सेल सीमा जी टू से एम बारह के लिए सेल संदर्भ जो है होना चाहिए, तो सेल की रेंज कितनी होगी? तो ये होगी G two M twelve, G two ratio M twelve. तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर होगा। अगर कोई कंप्यूटर दूसरे को डेटाबेस सुविधा प्रदान करता है तो वह जाना जाता है, तो वो उसको कहते हैं हम database server. The date and time displays on, तो किस पर डिस्प्ले करता है? ये करता है सिस्टम ट्रे पर। कौन से इसमें जो है फॉन्ट स्टाइल नहीं है? तो सुपरस्क्रिप्ट जो है आपकी फॉन्ट स्टाइल नहीं है। कॉम्पैक्ट डिस्क में किस तकनीकी का जो इस्तेमाल होता है? लेज़र का। यूआरएल की full form uniform resource locator. आप अपने हैंडआउट में हेडर एंड फुटर जोड़ने के लिए प्रयोग कर सकते हैं, तो ये होता है हैंडआउट मास्टर।
कस्टम एनिमेशन टास्क पेन का कौन सा विकल्प आपको प्रीसेट अथवा कस्टम घूर्णन पथ जो है मोशन पाथ जो होता है लागू करने की अनुमति प्रदान करता है? तो ये होता है add effect. Slide show options available to the presentator include all of the following except, तो ये होता है आपके ट्रांजिशन कमांड के अलावा, इसको छोड़ करके बाकी सब मौजूद होते हैं। तो ये होते हैं ट्रांजिशन कमांड। अगर सिस्टम टाइम एंड जो डेट है गलत प्रदर्शित हो रही है तो इसका प्रयोग कर रीसेट कर सकते हैं, तो वो है आपका कंट्रोल पैनल। प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर है उनमें प्रयुक्त होता है वैक्यूम ट्यूब्स जो है प्रयुक्त होती थी, वैक्यूम ट्यूब्स। गीगाबाइट से तात्पर्य है, तो पहले आपके पूछा गया था टेराबाइट, गीगाबाइट, तो इस तरह से भी आपके प्रश्न आते रहते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा एक हज़ार चौबीस एम बी मेगाबाइट, और ये अगर ये टेराबाइट की बात जाती टी बी की, तो इसमें क्या हो जाता है एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट। नेक्स्ट है निम्न में से कौन आपके प्रदर्शन जो है प्रेजेंटेशन की मुद्रित प्रतिलिपि जो है उपलब्ध कराता है? तो यह है ऑडियंस हैंडआउट, तो थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है secret key encryption is also known as, तो उसको कहते हैं सीक्रेट एनक्रिप्शन। नेक्स्ट है वह साधन जिससे इंटरनेट द्वारा दूसरे कंप्यूटर के बीच डेटा एवं फाइल्स का स्थानांतरण जो है किया जा सकता है, तो इसको कहते हैं टीसीपी या फिर आईपी, इसका दो नाम है, ठीक है, इसको टीसीपी भी कहते हैं, आईपी भी कहते हैं। इन दोनों की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। टीसीपी की होती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी की कह सकते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल। एफटीपी की फुल फॉर्म क्या होगी, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो इसमें जो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका टीसीपी या फिर कह सकते हैं इसको आईपी। तो ये दोनों आप नाम ध्यान रखें। सूचना तकनीकी अधिनियम भारत में संशोधित किया गया 2008 में, तो 2008 में ये जो है संशोधित किया गया था। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक कियोस्क एक रूप है, तो किसका रूप है? तो ये है नॉन स्टोर रिटेलिंग का। इसमें हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन गैर दुक, गैर दुकान जो है खुदरा बिक्री नॉन स्टोर रिटेलिंग। कीबोर्ड एक तरह का यंत्र है, तो ये आपका इनपुट है, इनपुट डिवाइस है कीबोर्ड।
एक्सेल वर्कशीट का प्रथम शेल शेल को ऐसे लेबल किया जा सक, किया जाता है तो लेबल किस तरह से किया जाता है? ए, इसको कहेंगे हम ए वन नाम से। कंट्रोल प्लस आर जो आपकी शॉर्टकट की है उसको क्यों यूज़ किया जाता है? तो उसको किया जाता है right align the selected paragraph. और बीच में लाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? Control plus E. M S Word में कंट्रोल प्लस एस जो है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है? सेव करने के लिए। कौन सा अनुप्रयोग एप्लीकेशन प्रदर्शन तैयार करने के लिए जो है प्रयुक्त होता है? तो पावर पॉइंट। प्रेजेंटेशन के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? पावर पॉइंट। कितने बिट एक बाइट के बराबर होते हैं? तो आठ। नेक्स्ट है पिक्सल होता है, तो पिक्सल जो आपका होता है वो है तस्वीर का सबसे छोटा ढूँढने वाला भाग। डिजिटल सिग्नेचर होते हैं, तो क्या होते हैं डिजिटल सिग्नेचर? तो उसको हम कहेंगे जो स्कैंड सिग्नेचर ऑन कंप्यूटर जो होते हैं, कंप्यूटर स्कैन किए हुए जो आपके हस्ताक्षर हैं, सिग्नेचर हैं, तो इसमें हो जाएगा आपका first option right answer. Next है ब्लूटूथ किसका एग्जाम्पल है, कौन से नेटवर्क का एग्जाम्पल है? तो ये है आपका पर्सनल एरिया नेटवर्क का। नेटवर्क कंजेशन घटित होता है तो ये होता है in case of traffic overloading, third option. और इस पेपर का जो लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, वाईफाई की फुल फॉर्म बतानी है, तो वो होती है वायरलेस फिडेलिटी। तो ये थे आपके इस पेपर में लगभग 25 प्रश्न। तो आप कितना स्कोर कर पाए हैं इनमें से वो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। इससे पहले के जो पेपर्स हो चुके हैं आपके, जिनमें आपके कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं, वो आपको लिंक आपको आई बटन पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उनको भी आप देख सकते हैं। और बाकी कोई भी क्वेरी हो किसी भी क्वेश्चन में तो आप बता सकते हैं। और पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा, चाहे आप Rajasthan GK का हो, कंप्यूटर का हो, चाहे बाकी अदर का। और कोई भी क्वेरी हो तो आप वहाँ पर भी पूछ सकते हैं। So thank you for watching. आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी ऐसे आपके वीडियोस जो है आपको मिलते रहेंगे, सो बने रहिए।